दोस्तो जैहिन जैभारत में दीपर रशी बाजरवाव यूटूब चैनल पर आपका अभी नंदन है आज का एक अपडेट देख लेते हैं 16 अपरेल रवीवार का दिन और नीमच मंडी में लसून की आवक की स्तिति कैसे है कल सोमार के लिए दोस्तो एक अवकाश की सूचना क अबडेट भी दिया है वीडियो दिया है मैंने कुछ समय पे ले वह आप ज़रूर देख सकते हैं क्योंकि आने वाला जो हपता इसमें तीन अवकाश आ रहे हैं आवक का अपडेट देख लेते हैं लसून में कैसा है यह मेरे पीछे आप गेट की स्तिति देखते हैं गेट क बाहर कोई भी वहान नहीं है बलकुल आसानी से प्रवेश मिल सकता है अभी इस गेट से प्रवेश नहीं मिल रहा है अभी में गेट से प्रवेश मिल रहा है जिदर से अन्य जिन से आती है बाकि आप आराम से अंदर आ सकते हैं अभी आवक की स्तिति की बात करें ट्रालियो में और बीच-बीच में खाली वान भी है लाइन तो 50-50 वान के असपास दिख रही होगी आपको मगन कुछ खाली वान भी है मैं किन कर आया हूं लगबग और यह कट्टों में आवक देख सकते हैं मेरे पीछे की साइड में जो इदर कट्टों में आवक लगती है इन दोनों आज वाला शप्रा तो खाली है बाकि दोनों जो शेड है इन शेडों के अंतरगत आवक की बात करें तो लगबग तीन एक अजार बोरी के असपास इन शेड के अंतरगत आवक है एक में 2000 के असपास है कुछ और आवक सुबह इन में बढ़ जाएगी क्योंकि अभी अज़ार श्टोलियां है 35-40 टोली और 30 बोरी से माने तो 1200 बोरी 1000 बोरी लगबग मानने अपन तो 8000 बोरी की कुल आवक है निमस मंडी में हल फिलाल एक दिन में लगबग निमस मंडी के अंतर 18-20,000 बोरी प्रती दिन रोच बिकी रहा है तो 18-20,000 मामूली बात है बिकना औ जो हाल फिलाल के आवक 8,000 बोरी की है मंडी प्रांगर खाली है जो भी आना चाते हैं वो आ सकते हैं और अवकाश की सूचना का वीडियो दिया है वो भी आप देख सकते हैं जो अपते में तीन अवकाश आने वाले हैं दोस्तो चार बच के सात मिनिट पर ये वीडियो आप आपको उप्द कराय जा रहा है आवक का अपडेट का तो शाम का चार बच के सात मिनिट का समय है अभी रविवार का दिन है और ये आवक की स्तती अभी की है इसके बाद आवक क्या बढ़ेगी वो कल सूबे आपको भाव के साथ में दिया जाएगा